हेलो दोस्तों, studywithconcept के इस स्टडी प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है और साथ ही स्वागत है हमारे इस महा-सीरीज में। ज्योग्राफी के इस श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए आज का जो हमारा पहला प्रश्न है वो कथन और कारण से संबंधित है। तो कथन कह रहा है कि पृथ्वी द्वारा सूर्य की परिक्रमा की समयावधि की तुलना में मंगल ग्रह द्वारा सूर्य की परिक्रमा की समयावधि कम है। यानी पृथ्वी और मंगल इन दोनों में तुलना की जा रही है। तो यहाँ ये कह रहा है कथन कि पृथ्वी जो है ये सूर्य की परिक्रमा करने में समय, सूर्य की परिक्रमा करने में ज़्यादा समय ले रही है, ज़्यादा समय ले रही है, और वहीं मंगल ग्रह जो है वो परिक्रमा जल्दी कर ले रहा है, जल्दी कल कर ले रहा है। अब कारण देखते हैं। कारण कह रहा है मंगल ग्रह का व्यास पृथ्वी के व्यास की तुलना में कम है, इसलिए ऐसे कंडीशन हो रहे हैं। तो देखते हैं, जैसे कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने जब क्वेश्चंस को सॉल्व किया था तो उसमें एक क्वेश्चन आया भी था कि निम्नलिखित में से कौन सा ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने में कम समय लेता है। तो किन आधारों पर यह तय होता है कि सूर्य की परिक्रमा करने में जो ग्रह हैं वो कितना समय लेते हैं, तो उसको हम एक बार देख लेते हैं। हालांकि पिछले वीडियो भी, पिछले वीडियो में भी हम लोगों ने इसको काफ़ी अच्छे तरीके से समझा था, तो आप लोगों ने अगर समझ के उस वीडियो को देखा है तो इसका आंसर आप आराम से यहाँ पर कर ले जाएंगे। तो उसमें क्या था कि सूर्य की परिक्रमा, सूर्य की परिक्रमा की, सूर्य की परिक्रमा की, या कह सकते हैं सूर्य के परिक्रमा की समयावधि, समयावधि ग्रहों की, ग्रहों की दूरी पर निर्भर करता है, दूरी पर निर्भर करता है। यानी ये कहना चाह रहा है कि जो ग्रह, जो ग्रह जितनी दूरी पर स्थित होगा वह उतना ही अधिक समय लेगा। तो अब इसका आंसर निकालने के लिए आपको ग्रहों की स्थिति ज्ञात होना बहुत ज़रूरी है। तो एक बार देखते हैं हम ग्रह। तो ग्रह कौन-कौन से हैं हमारे क्रम के अनुसार। सबसे पहले तो बुध है, फिर आपका शुक्र है, फिर है आपका पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, अरुण और वरुण। तो अब आप देखिए, अब यहाँ से हम रख करके इसको देखते हैं कि समयावधि पर ग्रहों की दूरी पर निर्भर करता है। समयावधि जो है परिक्रमा की वो ग्रहों की दूरी पर निर्भर करता है। जो ग्रह जितनी दूरी पर स्थित होंगे वो उतना ही अधिक समय लेंगे। तो पहले तो पृथ्वी है ना, मंगल से पहले तो पृथ्वी है, तो इसका मतलब कि पृथ्वी जो है वो कम समय लेगी मंगल से, मंगल से कम समय लेगी। लेकिन यहाँ पर उल्टा कर दिया है। यहाँ पर ये कह रहा है कि पृथ्वी से तुलना करने, तुलना कर, पृथ्वी और मंगल में तुलना की जा रही है ग्रह सूर्य की परिक्रमा करने के समयावधि को लेकर के। तो ये कह रहा है कि मंगल जल्दी पूरा कर लेता। नहीं, मंगल तो दूर स्थित है ना पृथ्वी से, दूर स्थित है पृथ्वी से, तो समय इसका अधिक होगा। तो इस तरीके से हमारा जो कथन है वो गलत हो गया। अब हम आते हैं अपने ऑप्शन पे। कह रहा है ए में कह रहा है कि ए और आर दोनों सही हैं और आर ए का सही स्पष्टीकरण है। नहीं, दोनों तो सही नहीं है। कह रहा है ए और आर दोनों सही हैं, अब ये भी एलिमिनेट हो गया आपका, दोनों तो सही है ही नहीं। फिर कह रहा है ए सही है परंतु आर गलत है। तो देखिए हमको ये नहीं पता कि कारण इसका सही है या गलत है, लेकिन हमको ये पता है कि हाँ जो कथन है वो गलत है। तो कथन जब गलत है तो ए सही हो ही नहीं सकता। इस प्रकार से हमारा आंसर हो गया डी। हमको ये नहीं पता कि मंगल ग्रह का व्यास पृथ्वी के व्यास की तुलना में कम है, ज़्यादा है, क्या है क्या नहीं है, लेकिन ये पता था हमको कि हाँ ये ए जो है कथन जो है वो गलत है। तो इस तरीके से एलिमिनेट करके हम अपने आंसर तक पहुंच गए। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि मंगल पर जीवन की उपस्थिति के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक अवस्था सबसे सुसंगत है? ए वायुमंडलीय संगठन, बी तापीय अवस्थाएं, सी बर्फ छत्रकों और हिमस्थित जल की उपस्थिति, ओजोन की उपस्थिति। तो अभी कल ही हम लोगों ने पढ़ा था इसमें सिक्स एन सी आर टी में, history के सिक्स एन सी आर टी में पढ़ा गया था कि जल ही जीवन है, जल के बिना जीवन संभव ही नहीं है। तो इसका आंसर है सी। अगला है कि किसमें पृथ्वी के अलावा अन्य जीवन की संभावना है क्योंकि वहाँ का पर्यावरण जीवन के लिए बहुत अनुकूल है, यानी वहाँ का जो पर्यावरण है वो जीवन के लिए अनुकूल है। तो पृथ्वी के अलावा कहाँ पर ये जीवन की संभावनाएं पाई गई हैं या देखी गई हैं? ए बृहस्पति, बी मंगल, सी यूरोपा। यूरोपा क्या है? ये बृहस्पति का उपग्रह है, यूरोपा उपग्रह है, पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था इसको। डी चंद्रमा, पृथ्वी का चंद्रमा, चंद्रमा क्या है? ये पृथ्वी का उपग्रह है। किसका? तो पृथ्वी का, और ये बृहस्पति का।
तो इसका जो आंसर है वो है सी। अब सी क्यों है? वही है जल ही जीवन, वही वाला फार्मूला यहाँ भी यूज होगा, क्योंकि इसके यूरोपा जो है, बृहस्पति का जो पूरा यूरोपा है, इस पे वाइजर अभियान भेजा गया था। वाइजर अभियान, वाइजर अभियान, तो इसके तहत, वाइजर अभियान के तहत के तहत प्राप्त संकेतों प्राप्त संकेतों के आधार पर के आधार पर अनुमान लगाया गया लगाया गया कि बृहस्पति के उपग्रह, यहाँ पर आप लोगों को याद हो जाएगा इसलिए मैं इसको लिख रही हूँ, उपग्रह, बृहस्पति के उपग्रह यूरोपा यूरोपा पर समुद्र समुद्र है जिसकी गहराई 50 किलोमीटर तक है। तो इस पानी की मात्रा को देखते हुए ही यहाँ पर जीवन की संभावनाएं संभावनाओं के लिए अनुकूलतम परिस्थितियाँ व्यक्त की गई हैं। अगला क्वेश्चन है, बृहस्पति के ग्रह चंद्र बृहस्पति के ग्रह के चंद्रमाओं की खोज निम्न में से किस एक वैज्ञानिक ने की थी? A Newton, B Galileo, C Kepler, D Copernicus. तो इसका जो आंसर है वो है डी गैलीलियो। यहाँ जहाँ जहाँ ये चंद्रमा है तो इसका मतलब होगा आपका उपग्रह, उपग्रह, ये बृहस्पति के उपग्रह की बात कर रहा है। और आप सभी को पता है कि बृहस्पति सौर मंडल का सबसे बड़ा ग्रह है, ग्रह है। और वर्तमान में वर्तमान में इसके 79 उपग्रह हैं, 79 उपग्रह हैं। और इस 79 उपग्रह में भी 79 उपग्रह में भी सबसे पहले सबसे पहले खोजे गए खोजे गए चार चार बड़े उपग्रहों को गैलीलियन उपग्रह कहते हैं। गैलीलियन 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 उपग्रह कहते हैं। और ये खोज कब किया गया था? तो खोज 1610 ईस्वी में किया गया था, 1610 ईस्वी। तो अब यहाँ से आपके कई क्वेश्चंस बन जाएंगे, इन इन्हीं में से इन्हीं में से आपके कई क्वेश्चन बनेंगे। जैसे कि आपसे पूछ लेगा, अगर क्वेश्चन को हम देखें क्या क्या क्वेश्चन बन सकते हैं, तो आपसे ये भी पूछ लेगा कि गैलीलियन उपग्रह गैलीलियन उपग्रह उपग्रह में निम्नलिखित में से में से कितने उपग्रह शामिल हैं? उपग्रह शामिल हैं। फिर आपका दे देगा पाँच है, चार है, छः है, तीन है, तो ये चार हैं। और ये चार कौन कौन से हैं? ये चार हैं आपके गैनीमिड, गैनीमिड, फिर आपका कलिस्टो, कलिस्टो, फिर है आपका आयो, आयो, और लास्ट है आपका यूरोपा। ये इनमें शामिल हैं, ये जो चार उपग्रह हैं इनमें ये शामिल है, जिसको गैलीलियन उपग्रह कहते हैं। और एक क्वेश्चन और, और एक क्वेश्चन और बना देगा कि गैलीलियन उपग्रह में निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों का समूह शामिल है, और अलग अलग ग्रह डाल करके आपको दे देगा। चंद उसका शनि का भी ले लेगा, मंगल का भी ले लेगा और मिक्स कर देगा। तो आपको ये चारों याद होने चाहिए। और ये यही नहीं कि सिर्फ PCS में ही काम आएगा, ये यूपीएससी में भी ऐसे स्टेटमेंट बन जाते हैं कि इनका उनका ग्रह डाल के मिक्स करके आपसे पूछ सकता है। सॉरी, ग्रह नहीं, उपग्रह, उपग्रह को इसमें कोट करके आपसे पूछ सकता है। अगला क्वेश्चन है कि सौर मंडल में सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो बृहस्पति ही है। सबसे भारी ग्रह कौन सा है? बृहस्पति जो सबसे बड़ा होगा वो सबसे भारी होगा। और जो ये शनि है ये दूसरा दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है।
ग्रह है। अगला क्वेश्चन है कि सूर्य के सूर्य के गिर्द एक परिक्रमा के लिए निम्न में से कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है या लेती है? यानी कुछ नहीं, ये गिर्द विर्द छोड़ दीजिए आप, ये बस पूछ रहा है कि सूर्य की परिक्रमा के लिए निम्नलिखित कौन सा एक ग्रह अधिकतम समय लेता है। तो वही फार्मूला, जो सबसे दूर वो सबसे ज़्यादा, जो सबसे नज़दीक वो सबसे कम। तो ये अधिकतम पूछा है, अधिकतम समय लेता है सबसे ज़्यादा। सबसे पहले हमारा बुध था, फिर शुक्र था, फिर पृथ्वी थी, फिर मंगल था और फिर बृहस्पति था। तो यही लेगा इन ऑप्शन के हिसाब से। वैसे तो सबसे पहला आपका बुध है। फिर है कि बृहस्पति का वलय होता है किससे बना होता है? ए सिलिकेटो सिलिकेटों का बना हुआ, बी अस्तित्व विहीन है, सी बहुत घना एवं अपारदर्शक, डी उपरोक्त सभी से। तो इसका आंसर है वो है ए सिलिकेटों का बना हुआ। और इसके वलयों की खोज जो की गई थी सबसे पहले, बृहस्पति के वलय, बृहस्पति के वलय की खोज किसने किया था सबसे पहले, किसके द्वारा किया गया था? तो वाइजर, वाइजर वन स्पेस प्रोब द्वारा किया गया था, प्रोब द्वारा। और इसके वलयों को, इसके, इसके वलयों को जोबियन, जोबियन वलय कहा जाता है। अब जोबियन वलय क्यों कहा जाता है, ये सारी चीज़ें हम जब एनसीईआरटी स्टार्ट करेंगे Geography का तो उसमें अच्छे से पढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से ग्रह के सर्वाधिक प्राकृतिक उपग्रह अथवा चंद्र हैं? तो ए दिया है बृहस्पति, बी दिया है मंगल, सी दिया है शनि, डी दिया है शुक्र। तो इसका जो आंसर है वो है सी शनि। इसके बयासी उपग्रह हैं वर्तमान में, इसके बयासी उपग्रह हैं। और बृहस्पति के कितने हैं अभी हम वो लोग ऊपर ही देख के आ रहे हैं, सेवेंटी नाइन उपग्रह। तो इसमें कंफ्यूज नहीं होना है कि सबसे बड़ा ग्रह बृहस्पति है तो सबसे ज़्यादा इसी के उपग्रह भी होंगे, ऐसा नहीं है। शनि है जो कि सबसे दूसरा सबसे बड़ा ग्रह है। अगला क्वेश्चन है कि शनि सूर्य के चारों चारों ओर एक चक्कर लगाने में वर्ष लेता है, यहाँ पर वर्ष दिया गया है, तो कितना वर्ष लेता है?
तो इसका आंसर है सी। और वहीं अगर पूछे कि अपनी कक्षा में, अपनी अपनी कक्षा में शनि द्वारा शनि द्वारा सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में अट्ठासी दिन का अट्ठासी दिन का समय लगता है, समय लगता है। अगर वर्ष पूछे तो साढ़े उनतीस वर्ष, और अगर अपनी कक्षा में शनि द्वारा चक्कर पूछे कितने, शनि द्वारा सूर्य का चक्कर एक चक्कर पूरा करने में कितना दिन लगता है, दिन, तो वो लगेगा अट्ठासी दिन। अगला क्वेश्चन है कि किस ग्रह के चारों ओर वलय हैं? ए शनि, बी मंगल, सी बुध, डी पृथ्वी। तो ये है शनि। वलय का मतलब होता है छल्ला, छल्ला या रिंग, रिंग। इनमें से यहाँ पर कुछ भी दे, छल्ला दे, रिंग दे, तो वो शनि में ही पाया जाता है। शनि ग्रह कह रहा शनि ग्रह ए प्लूटो से ठंडा है, बी नेपच्यून से ठंडा है, सी नेपच्यून से गर्म है, डी जुपिटर से गर्म है। अब इसका भी पता हम वैसे ही लगाएंगे जैसे परिक्रमा का पता लगाए हैं। ग्रहों से या कह सकते हैं सूर्य से, सूर्य से ग्रहों, ग्रहों की दूरी के अनुसार, अनुसार। तो जो यहाँ पर लिख देती हूँ मैं, जो सबसे अधिक दूर वो सबसे ठंडा होगा, और जो सबसे नज़दीक वो सबसे गर्म होगा। लेकिन, लेकिन कुछ अपवादों को छोड़कर, कुछ अपवादों को छोड़कर। जैसे कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने समझा था, बुध बुध सूर्य से सबसे नज़दीक है, लेकिन सर्वाधिक गर्म नहीं है, सर्वाधिक गर्म ग्रह नहीं। किसको मान सबसे सबसे सर्वाधिक गर्म ग्रह किसको माना गया है? तो वो शुक्र है, शुक्र। इसको क्यों नहीं माना गया है? तो वहाँ अच्छे तरीके से हम लोगों ने समझा था पिछले वीडियो में, क्योंकि इसका वायुमंडल समाप्त हो जाता है सूर्य के नज़दीकी के कारण, जबकि शुक्र का बना रहता है। तो आते हैं अपने क्वेश्चन पे। तो ये पूछा है कि ठंडा है, गर्म है कि, हाँ यही दोनों पूछा है, ठंडा है कि गर्म है। तो स्थिति रख लेते हैं ग्रहों का। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका बुध। इतनी बार मैं लिख चुकी हूँ कि आप लोगों को भी ये चीज़ याद हो गई होंगी, ग्रहों का क्रम। बुध, शुक्र, फिर आपका है पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, शनि, फिर आपका अरुण जिसको कहते हैं यूरेनस, और फिर है आपका वरुण जिसको कहते हैं नेपच्यून, नेपच्यून। तो प्लूटो से ठंडा, प्लूटो को तो खैर निकाल दिया गया है, प्लूटो ग्रह नहीं है, इसको अब बौना, बौना ग्रहों की श्रेणी में रख दिया गया है। और चलो आप एक पल के लिए इस, इसके आधार पर अगर हम अंदाज़ा भी लगाते हैं तो प्लूटो से ठंडा, तो प्लूटो से ठंडा तो होगा नहीं क्योंकि ये प्लूटो से पहले आ रहा है, तो ये हमारा नहीं होगा। बी नेपच्यून से ठंडा, तो नेपच्यून से भी ठंडा नहीं होगा क्योंकि ये पहले आ रहा है। नेपच्यून से गर्म, नेपच्यून से गर्म, ठीक है, ये पहले आ रहा है तो जाहिर सी बात है गर्म होगा। जुपिटर से गर्म है यानी बृहस्पति से गर्म, तो नहीं, बृहस्पति पहले आ रहा है, शनि बाद में आ रहा है, तो ये भी नहीं होगा। तो इसका ऑप्शन है जो आंसर है वो है सी, नेपच्यून से गर्म, क्योंकि ये नेपच्यून से पहले आ रहा है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आपके सिर्फ ग्रहों की स्थिति याद होने से ही हम आंसर को अच्छे से कर ले जा रहे हैं। अब इसमें आपका तुक्का कहाँ लगेगा, समझ में ही नहीं आ रहा है कि तुक्का किस पे कहाँ किस किसको आंसर माने, जब तक ये सारी चीज़ें आपको क्लियर नहीं होंगी। फिर है टाइटन सबसे बड़ा चंद्रमा का उपग्रह है, तो ये है ए मंगल का, बी शुक्र का, सी बृहस्पति का, डी शनि का, तो ये शनि का है। यूरेनस यानी अरुण, अरुण सूर्य के चारों ओर एक परिक्रमा में लेता है, कितने वर्ष का समय लेता है? ए चौरासी वर्ष, बी छत्तीस वर्ष, सी अट्ठारह वर्ष, डी अड़तालीस वर्ष। अड़तालीस वर्ष। तो इसका जो आंसर है वो है ए चौरासी वर्ष। और अगर ये पूछे कि अपने अक्ष पर कितने घंटे में ये सूर्य के, सूर्य का परिक्रमा करता है, तो देख लेते हैं। अपने अक्ष पर सूर्य का परिक्रमा सत्रह दशमलव दो घंटे में घंटे में पूरा करता है। अगला है सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह है। सौर मंडल का सबसे ठंडा ग्रह, तो वही है दूरी के हिसाब से। इसका जो आंसर है वो है नेपच्यून, क्योंकि यहाँ पर अगर हम देखें तो नेपच्यून सबसे लास्ट में आ रहा है। अगला है मानव ने चंद्रमा पर पहला कदम कब रखा? कब रखा? उन्नीस सौ तिरपन, बी उन्नीस सौ तिरसठ, सी उन्नीस सौ इकहत्तर और डी उन्नीस सौ उनहत्तर। तो इसका जो आंसर है वो है डी। डी। इससे संबंधित अगर हम अदर फैक्ट देखें तो यूएसए का, अमेरिका का अपोलो अपोलो मिशन 11 मिशन 11 द्वारा तीन यात्रियों को तीन यात्रियों को चंद्रमा पर भेजा गया था। पर भेजा गया था। इसमें आपका ये इंपॉर्टेंट है कि किस मिशन से भेजा गया था, तो अपोलो मिशन 11। और इस तरीके का क्वेश्चन जो statepcs होते हैं वो पूछ ही लेते हैं। जैसे वो पॉलिटी में भी पूछ लेता है कि गांधी जी द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए किस जहाज़ पे शामिल, किस जहाज़ से होकर गए थे, किस जहाज़ से गए थे। दूसरा इसमें ये इंपॉर्टेंट है आपका कि तीन यात्री हैं, वो कौन कौन से तीन यात्री थे। तो पहला नील Armstrong, second Michael Michael Collins Collins और तीसरा एडविन एडविन एल्ड्रिन। ये तीनों यात्री शामिल थे। और इन तीनों यात्रियों में जो सबसे पहले कदम रखा था वो थे नील। सबसे पहले चंद्रमा पर कदम रखा। अगला क्वेश्चन है, सी ऑफ ट्रांक ट्रांक्विलिटी कहाँ पर है? ए पृथ्वी पर, बी सूर्य पर, सी जुपिटर पर, डी चंद्रमा पर। तो इसका जो आंसर है वो है डी चंद्रमा पर। और सी ऑफ ट्रांक्विलिटी किसको कहा जाता है? तो ये कहा जाता है सी ऑफ ट्रांक्विलिटी, ये कहा जाता है चंद्रमा पर जो काले धब्बे पाए जाते हैं, चंद्रमा पर काले धब्बे वाले क्षेत्र को, धब्बे वाले क्षेत्र को कहा जाता कहा जाता। इसको हिंदी में अगर हम देखें तो इसको कहते हैं शांति का सागर, शांति का सागर। हिंदी में भी ये आपको दे करके पूछ सकता है कि शांति का सागर कहाँ पर है। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रमा के धरातल पर दो व्यक्ति एक दूसरे की बात नहीं सुन सकते हैं क्योंकि, यहाँ पर देना नहीं सुन सकते हैं क्योंकि ए चंद्रमा पर उनके कान उनके कान काम करना बंद कर देते हैं, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, चंद्रमा पर वे विशेष प्रकार के अंतरिक्ष सूट पहने रहते हैं, या डी चंद्रमा पर ध्वनि बहुत ही मंद गति से चलती है। तो इसका आंसर वो लोग आराम से दे ले जाएंगे जो साइंस का वीडियो देखे होंगे, क्योंकि साइंस में ध्वनि से संबंधित सारे टॉपिक हम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से क्लियर किया था, एक एक चीज़ को समझते हुए। तो जो लोग वहाँ पर वो वीडियो देखे होंगे वो आसानी से एक नज़र में देखते ही आंसर को कर ले जाएंगे। इसका जो आंसर है वो है बी, चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है। और जब वायुमंडल ही नहीं है तो आप सभी को पता है कि ध्वनि निर्वात में गमन नहीं करता, निर्वात में गमन नहीं करती। निर्वात का मतलब होता है कि कोई माध्यम नहीं, कोई माध्यम माध्यम नहीं, जबकि ध्वनि के गमन के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। ध्वनि के संचरण संचरण हेतु माध्यम की आवश्यकता होती है। और अगर ध्वनि की प्रबलता की बात करें, ध्वनि की प्रबलता, तो ये ठोस में सबसे ज़्यादा होता है, फिर आपका होता है द्रव में, और फिर होता है आपका गैस में। इसलिए इस्पात में इस्पात में इसकी प्रबलता अधिक होती है होती है। अगला क्वेश्चन है, चंद्र ग्रहण कब होता है? काफ़ी अच्छे तरीके से इसको हम लोगों ने पिछले वीडियो में समझा है। तो ए कह रहा है कि जब चंद्रमा पृथ्वी और सूर्य के बीच आ जाता है, बी जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है, सी जब सूर्य पृथ्वी और चंद्रमा के बीच आ जाता है, डी इनमें से कोई नहीं। तो ये जो है कि जब पृथ्वी सूर्य और चंद्रमा के बीच आ जाती है। पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था इसको फिगर से, तो एक बार देख लेते हैं कहाँ था वो। ये आपका, ये पृथ्वी बीच में आ रही है सूर्य और चंद्रमा के बीच में, जब जाके चंद्र ग्रहण लग रहा है। अगला है, कौन सी परिस्थिति में चंद्र ग्रहण होता है? ए अर्धचंद्र, बी नवचंद्र, सी पूर्णचंद्र, उपयुक्त में से कोई नहीं। इसका आंसर है सी पूर्णचंद्र, यानी फुल मून, फुल मून पूर्णिमा के दिन। चंद्र ग्रहण सदैव सदैव पूर्णिमा के दिन चंद्र ग्रहण होता होता है। अगला क्वेश्चन है कि 22 दिसंबर 1999 को पूर्णिमा के चंद्रमा के सामान्य से अधिक चमकदार होने के लिए मुख्य उत्तरदायी कारक था। तो पिछले वीडियो में हम लोगों ने अपसौर उपसौर को अच्छे तरीके से समझा था। अगर आप लोगों ने उसको समझा होगा तो इसका आंसर भी आराम से कर ले जाएंगे। ज़रूरी नहीं है कि चंद्रमा के कंडीशन में, सूर्य के कंडीशन में आपको हर एक चीज़ रटनी ही पड़े। अगर आपने एक को समझ लिया अच्छे से और दूसरा अगर थोड़ा सा भी चेंज करके दे रहा है तो आप उसको सॉल्व कर लेंगे। वहाँ पर सूर्य था तो ठीक उसी प्रकार से हम यहाँ भी समझते हैं। जैसे कि मान लीजिए ये आपका यहाँ पृथ्वी है, यहाँ पृथ्वी, ये आपका चंद्रमा ले लीजिए आप, चंद्रमा हो गया। यहाँ यहाँ की दूरी देखें तो दूरी कम है और इसको देखें तो ये दूरी इनके इनके बीच दूरी ज़्यादा है। तो जब चंद्रमा और पृथ्वी के बीच दूरी कम होगी तो उसको कहेंगे उपभू, उपभू। और जब दूरी ज़्यादा होगा तो इसको कहेंगे अपभू। अप मतलब ऊपर, ऊपर। और यही अपसौर, अपसौर में भी क्या होता है कि ये जो पृथ्वी होती है वो सूर्य से दूर होती है तो वो होता है अपसौर। तो ये अप, अप मतलब ऊपर, दूर। और उपसौर कब होता है? जब नज़दीक होती है पृथ्वी। जैसे कि यहाँ पर हम लोग समझे थे उसको भी, अपसौर उपसौर को भी, जैसे कि ये उपसौर और अपसौर। तो सेम क्वेश्चन यहाँ पर भी है, बस वहाँ पर सूर्य था, यहाँ चंद्रमा कर दिया है। तो जब नज़दीक होगी तभी तो चमकदार होगी, दूर होगा तो कहाँ से चमकदार होगा। तो इसका जो आंसर है वो है उपभू। और ऐसी स्थिति केवल 1999 में ही नहीं, सन 2016 में भी देखी गई है, सन 2016 में भी देखी गई है। अगला क्वेश्चन है, बेमेल को चुनिए, बेमेल को चुनिए। ए चंद्रमा, बी बुध, सॉरी ए मंगल, बी बुध, सी चंद्रमा, डी पृथ्वी। तो आप सभी को पता है मंगल, बुध और पृथ्वी ये तीनों क्या हैं? ग्रह हैं, लेकिन चंद्रमा उपग्रह है, पृथ्वी का उपग्रह है। तो बेमेल यही हुआ क्योंकि ये उपग्रह है, बाकी तीन ग्रह हैं। निम्न में से कौन सा ग्रह नहीं है? ग्रह नहीं है तो चंद्रमा ही, क्योंकि ये उपग्रह है।
ब्लू मून परिघटना होती है ए जब एक माह जब एक ही माह में दो पूर्णिमा हो, बी जब एक कैलेंडर वर्ष में दो लगातार माहों में चार पूर्णिमा हो, सी जब एक ही कैलेंडर वर्ष में तीन बार एक ही माह में दो पूर्णिमा हो, उपर्युक्त में से किसी से भी नहीं। तो किसी से भी तो नहीं, जब इतना एक दो तीन ऐसे करके दिया है तो इसमें से कोई एक तो होगा। तो इसका जो आंसर है वो है ए, एक माह में दो पूर्णिमा। अगला क्वेश्चन है कि चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी है ए तीन सौ चौंसठ हज़ार किलोमीटर, बी तीन सौ हज़ार किलोमीटर, सी चार सौ छियालीस हज़ार किलोमीटर, डी तीन सौ पचास हज़ार किलोमीटर। तो ये तो फैक्ट आपको रटना ही पड़ेगा, तीन सौ चौंसठ हज़ार किलोमीटर। तो इस प्रकार से हमारा वीडियो यहीं समाप्त होता है। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में। आप सभी को हमारे वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।